एक सवाल जो मेरे दिमाग में तब से घूम रहा है जब मैंने The Promised Neverland का Season 1 देखना शुरू किया था, वो ये था कि यार ये डीमंस कहाँ से आए हैं और क्या बाहर की दुनिया में इंसान है या नहीं है, या उनका क्या हुआ। एट द एंड थोड़ा बहुत हमें आंसर इसका मिल जाता है, लेकिन सारे सवालों का जवाब तो नहीं मिलता, लेकिन हम कह सकते हैं कि हाँ अब थोड़े थोड़े सवालों का जवाब मिलना शुरू हो गया। The Promised Neverland Season 2 के सेकंड एपिसोड में हमें ये बताया जाता है कि जहां पर हमने फर्स्ट एपिसोड छोड़ा था, मैंने बताया था कि दो, दो डीमंस थे, उन्होंने बच्चों को बचा लिया था। एक का नाम था सोंजू और एक जो छोटी डीमन थी उसका नाम था मुजिका, शायद मैंने उसका नाम सही से लिया। तो जो सोंजू है वो इन Ray और Emma को बताता है कि जो डीमंस और इंसानों के बीच में एक समझौता हुआ था, हजार साल पहले एक एग्रीमेंट हुआ था। उस एग्रीमेंट में यह कहा गया था कि ना तो डीमंस जो हैं वो इंसानों का शिकार करेंगे और ना ही इंसान जो है वो डीमंस को तंग करेंगे या उनको मारेंगे। और उस समझौते को लेकर ये वर्ल्ड जो है वो दो हिस्सों में डिवाइड हो गया था, एक में जो डीमंस रहना शुरू कर गए थे और एक में इंसान रह रहे थे। तो एट द एंड हमें ये तो पता चलता है कि बाहर की दुनिया में इंसान है और जहां पर एक एग्रीमेंट हुआ हुआ है इसलिए यहाँ पे ये एग्जिस्ट कर रहे हैं शांतिपूर्वक। बट ये जो दो डीमंस है, जो ये मोजुका, मोजिका या फिर जो भी यार फिर से नाम लेने में दिक्कत हो रही है, और दू-, दूसरा है सोंजू, इसका नाम आसान है। तो ये डीमंस को नहीं, ये जो डीमंस हैं ये बच्चों को नहीं खाते हैं। अब इन्होंने तो बच्चों की जान बचाई थी और इन्होंने कहा कि बच्चों को इसलिए नहीं खाते क्योंकि ये एक फेथ, मतलब एक विश्वास रखते हैं कि इनके अंदर एक फेथ है। अब वो किस चीज का है वो तो देखो इसमें क्लियरिफाई नहीं किया गया। अब बट एक चीज काफी इंटरेस्टिंग मुझे लगी कि डीमंस भी जो है वो फेथ रखते हैं किसी चीज के अंदर, किसी चीज में विश्वास रखते हैं और वो बच्चों को नहीं खा रहे हैं। तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग था क्योंकि ये जो मोजिका और सोचो है, या फिर से नाम लेने में बार बार प्रॉब्लम हो रही है, तो ये जो दो डीमंस हैं इनकी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस है इस एपिसोड, मतलब इस एपिसोड में क्या इस पूरे सीजन में मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि जब ये एपिसोड खत्म होता है, फर्स्ट एपिसोड खत्म हुआ, सेकंड एपिसोड खत्म हुआ, तो इनके एंडिंग में जो आउटरो आता है जहां पे क्रेडिट हमें दिखाया जाता है, तो वहां पर इन्हीं की इमेज दिखाई, इन्हीं की वीडियो चलती है। तो इससे ये पता चलता है कि हाँ यार इनकी तो अभी है कि मतलब इनकी वैल्यू बहुत ज्यादा है। और दे एक सेकंड एपिसोड की अगर और बात करूं तो देखो यार ये एपिसोड इतना ज्यादा एक्साइटेड नहीं है, इसमें इतना कोई सस्पेंस नहीं है, लेकिन हाँ ये एपिसोड एक इंफॉर्मेटिव तरीके से आप देख सकते हो। इसको समझो कि इसमें बताया गया कि डीमंस कौन है, बाहर की दुनिया में कौन एग्जिस्ट करता है, कैसे बाहर की दुनिया में पहुंचा जाएगा और ये कैसे सर्वाइव करते हैं, इनको ये चीजें सिखाते भी हैं। और बताया जाता है कि जो ब-, जो डीमंस का जो इलाका है वहां पर बच्चों को पाला पोसा जा रहा है, उनकी एक परवरिश की जा रही है। वहां पर एक फार्म नहीं है, बहुत सारे फार्म है जहां पर डीमन जो है बच्चों को रखते हैं ताकि जब वो बड़े हो जाएं उनका वो दिमाग खा सकें, क्योंकि डीमंस को दिमाग खाना ज्यादा पसंद है। और जब वो उनके बीच में जो एग्रीमेंट हुआ है तो वो बाहर की दुनिया में, मतलब कि बाहर की दुनिया क्या, इंसानों के इलाके में जाके तो अटैक कर नहीं सकते, क्योंकि जब ये अटैक हुआ था तो बहुत नरसंहार हुआ था, बहुत से लोगों ने डीमंस को मारा, डीमंस ने लोगों को मारा, एट द एंड जो एग्रीमेंट हुआ था, तो ये इस एग्रीमेंट के कारण तो वो इंसानों को मार नहीं सकते थे, इसलिए जो भी उनके इलाके में जो जो इंसान बच गए थे उन इंसानों को इन्होंने जैसे तैसे बचा के रखा और उनके बच्चों से ये अपने भूख मिटा रहे हैं, उनको रख रहे हैं, पाल रहे हैं, पोस रहे हैं। और एक तरीके से मैंने कहा फर्स्ट एपिसोड में जैसे बताया, फसलों की तरह इनको उगा रहे हैं ताकि एक टाइम आएगा ताकि इनको काटा जा सके <laughs> काटा जा सके। तो एक तरीके से देखा जाए तो सेकंड एपिसोड है सिर्फ और सिर्फ एक नॉर्मल के तरीके से, मतलब हाँ ठीक था और एक इंफॉर्मेटिव एपिसोड था। ये होना भी काफी जरूरी है कि हर एक एपिसोड तो इतना सस्पेंस तो डालेंगे नहीं कि हाँ अगले में क्या होने वाला, अगले एक इंफॉर्मेटिव के तौर पे काफी अच्छा एपिसोड है, इसका होना बहुत जरूरी है ताकि हम कहानी को बहुत अच्छे से समझ पाए। और कहीं ना कहीं ये फीलिंग आ रही है कि Norman जो है वो जिंदा है, जैसे कि Norman, Emma, Ray और Norman जो है वो फर्स्ट सीजन में ही उसको डीमंस ले गए थे। अंदर से फीलिंग आ रही है, अब देखो मैंने मांगा नहीं पड़ी है, मैंने रियली में मांगा नहीं पड़ी है, बट अंदर से ऐसी फीलिंग आ रही है कि हाँ यार वो जिंदा है, क्योंकि होते हैं ना गट्स फीलिंग जो आपको, क्योंकि यार वो इतना स्ट्रॉन्ग करेक्टर है कि लगता है कि यार वो ऐसे नहीं मर सकता यार, उसका कुछ ना कुछ रोल होगा, वो आने वाले टाइम में Ray और Emma से मिलेगा, जरूर मिलेगा, लेकिन अब मुझे नहीं पता कि वो कब होगा। आई होप सो आने वाला एपिसोड वो हमें बता देगा जल्दी से कि एक्चुअल वो जिंदा है या नहीं। बाकी अगर किसी ने ये एपिसोड देख रखा है, ये सेकंड एपिसोड, तो प्लीज कमेंट करना कि आपको कैसा लगा और आप क्या सोचते हैं इस स्टोरी के बारे में। प्लीज महंगा पड़े हुए इंसान जो जो भी लोग हैं वो दूर रहना यार, कमेंट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यार तुम लोग स्पॉइलर दे देते हो। नहीं अभी काफी टाइम से वैसे दिया नहीं, लेकिन फिर भी तुम मत लिखना क्योंकि तुम्हारी एक बात भी सारा इंटरेस्ट खराब कर देगी। और जिन्होंने नहीं देखा है The Promised Neverland Season 1 भी नहीं देखा है, तो यार तुम बहुत अच्छी स्टोरी मिस कर रहे हो, बहुत जबरदस्त स्टोरी है, बहुत अच्छा एनिमे है। और इसका सेकंड जो सेकंड Season 2 है, सेकंड Season 2 के जो इसका सेकंड सीजन है, जिसने अभी तक एपिसोड 2 नहीं देखा, 1 भी नहीं देखा, तो यार जाकर देखो। या, क्या सोच रहे हो कि कहाँ मिलेगा? देखो यार ढूंढने से तो भगवान भी मिल जाता है, वैसे तो ये एक एनिमे ही है, सर्च करो सारी चीजें मिल जाएंगी। <laughs> मन तो करता है कभी कभी बता दूं, बट नहीं नहीं फिर कभी। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
過去の痛み背負う人の力借りず自分の価値。